दोस्तों, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल नोटो में स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए english class12 का samplepaper लेकर आए हैं सेशन 2022 और 23 के लिए, ठीक है। तो अब जल्दी से देख लेते हैं इस पेपर में क्या-क्या है, फिर मैं आपको इसकी marking scheme दिखा दूँगा, ठीक है। सबसे पहले आप जानते होंगे कि 80 नंबर का आपका पेपर होगा और टोटल जो टाइम है आपका 3 घंटे, ठीक है। बाकी जो 20 नंबर है 100 में से वो आपके इंटरनल असेसमेंट के होंगे, ठीक है। जनरल इंस्ट्रक्शन यहाँ पे क्या दी गई है कि ये पेपर शुरू करने से पहले आपको 15 मिनट जो है रीडिंग टाइम दिया होगा। इस पेपर में 3 सेक्शन है, रीडिंग, राइटिंग और लिटरेचर, ठीक है। और जैसे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, जितने क्वेश्चन करने हैं उसी हिसाब से जो आपको फॉलो करते हुए इंस्ट्रक्शन को जो है पेपर को सॉल्व करना है, ठीक है। तो सेक्शन ए रीडिंग स्किल का है, ठीक है, 20 नंबर का। इसमें 2 पैसेज है, मैंने आपको पहले ही बता दिया था जब सिलेबस आया था कि किस तरीके से पेपर का पैटर्न होने वाला है english का। तो ये पैसेज आप देख लीजिए। फिर ये पैसेज पे बेस्ड क्वेश्चंस है, वो आपको करने हैं। एमसीक्यू, एमसीक्यू नहीं है इसमें, कंबाइंड है, एमसीक्यू भी है और लिखने वाले भी है। तो एक एक नंबर के 10 क्वेश्चन है, ठीक है। फिर है सेकंड पैसेज दो 10 नंबर का ये भी। फिर उस पर बेस्ड यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं, 10 क्वेश्चन एक एक नंबर के। फिर आता है section B creative writing skills. इसी में आपका नोटिस राइटिंग, लेटर राइटिंग है, उसके क्वेश्चन आप देख लीजिए। इसी में notice writing, letter writing, invitation, ठीक है, रिपोर्ट, ये सभी टॉपिक्स आएँगे। मैंने इस क्वेश्चन पेपर को पढ़ा था, इसमें अच्छे अच्छे क्वेश्चन आए हैं, तो आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, चाहे वो एप्लीकेशन फॉर जॉब हो, चाहे वो नोटिस राइटिंग हो, चाहे वो इनविटेशन ही क्यों ना हो, आपको अच्छी तरीके से कई टॉपिक्स लेके तैयार करना पड़ेगा, ठीक है। फिर आता है सेक्शन सी लिटरेचर। इसमें बहुत ज़्यादा एक्सट्रैक्ट दिए गए हैं। साइड में आपको राइट हैंड साइड में marking scheme दिख रही होगी कि कौन सा क्वेश्चन कितने नंबर का है, ठीक है। इसके बाद मैं आपको आंसर की दिखाऊंगा इसकी। पहले आप पेपर आराम से देख लीजिए। चॉइस भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा दी हुई है।
तो आप देख ली, देख सकते हैं यहाँ पे साइड में लिखा भी है कि अलग अलग चैप्टर से जो है ये एक्सट्रैक्ट पूछे गए हैं। तो आपको हर चैप्टर को अच्छी तरीके से पढ़ना पड़ेगा। यहाँ देख लीजिए आप नीचे ब्रैकेट में लिख रखा है चैप्टर का नाम कि किस चैप्टर से ये एक्सट्रैक्ट लिया गया है। और तरह तरह के इसमें जो वैरायटी के क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं एक्सट्रैक्ट में से। ठीक है, फिर आते हैं क्वेश्चन आंसर वाले क्वेश्चन। यहाँ ऊपर जो इंस्ट्रक्शन दिखे लिखे गए हैं उसको भी आपको ज़रूर फॉलो करना है। जैसे यहाँ लिखा है कि इन्हीं पाँच का आपको आंसर करना है चालीस से पचास शब्दों में। तो क्वेश्चन कितने दिए गए हैं? छः, तो आपको कोई से इसमें पाँच करना है। फिर इसमें क्या लिखा है कि किन्हीं दो का करना है, तीन में से किन्हीं दो का चालीस से पचास शब्दों में। फिर नीचे लिखा है कि एनी वन, किसी एक का करना है आपको एक सौ बीस से डेढ़ सौ शब्दों में। तो ऐसा नहीं है कि आप सारे क्वेश्चन कर देंगे, तो आप इंस्ट्रक्शन देख लीजिए कि कितने क्वेश्चन आपको करने हैं। सारे अगर आप करने लगेंगे तो आपका जो टाइम वेस्ट होगा, फिर जब आपको बाद में पता चलेगा तब तक आपका जो पेपर का टाइम ख़त्म हो जाएगा। तो ये था हमारा english का samplepaper। अब चलते हैं इसकी आंसर की की तरफ। तो दोस्तों अभी मैंने जो आपको samplepaper दिखाया है class12 english का, ये उसकी marking scheme है। तो ये marking scheme देख के आपको साफ साफ पता चल जाएगा कि english को आप बिल्कुल भी हल्के में नहीं ले सकते। ऐसा नहीं है कि आप सारे सब्जेक्ट्स पढ़ लेंगे और english को छोड़ देंगे, आपको सभी सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ेंगे। और english में अगर आप ये marking scheme अच्छे से समझ लेते हैं तो आपको पता चलेगा कि कितनी सख्ती से जो आपका पेपर चेक होगा, ठीक है, कितने आपकी गलतियों के कितने नंबर कटेंगे, अच्छी तरीके से यहाँ पे बताए गए हैं। तो अब मैं स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, पढ़ लेंगे। यहाँ वैल्यू पॉइंट्स लिखे गए हैं जो आप, जो आप अगर अपने आंसर में लिखते हैं तो आपको मार्क्स मिलेंगे। साथ में साइड में गाइडेंस दे रखी है कि करेक्ट पॉइंट्स के लिए कितने मार्क्स हैं, पार्शियल क्रेडिट कितना मिल सकता है आपको, ठीक है, वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर हमारा सेकंड पैसेज है, उसमें भी यही चीज़ें हैं, वैल्यू पॉइंट्स बताए गए हैं और गाइडेंस दे रखी है कि आपको एक नंबर कब मिलेगा, एक्सप्लेनेशन के लिए मिलेगा, ये किस तरीके से मिलेगा, सब यहाँ पे साइड में बताए गए हैं।
तो आपको बिल्कुल ध्यान से पेपर को करना पड़ेगा और सोच समझ के, ठीक है, क्योंकि आपका जो पेपर एग्जामिनर चेक करेगा तो उसके पास ये marking scheme होगी बोर्ड एग्ज़ाम की। फिर आता है section B creative writing skill. पहला इसमें नोटिस था, अच्छे से बताया, फॉर्मेट का एक नंबर, कंटेंट का दो नंबर, आइडियाज़ को सही तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया है, सही तरीके से आइडियाज़ को लिखा है तो एक नंबर, एक्यूरेसी सही तरीके से बिल्कुल लिखा है, एक्यूरेट लिखा है तो एक नंबर। यहाँ पे देख लीजिए, बताया कि कितने नंबर, कितने आधे नंबर कब मिलेंगे, ज़ीरो कब मिलेंगे, पूरे नंबर कब मिलेंगे। वैल्यू पॉइंट्स भी आपको दिए गए हैं। फिर आपका इनविटेशन, फॉर्मेट का एक नंबर, कंटेंट का दो, आइडियाज़ को ऑर्गेनाइज करने के लिए एक नंबर और एक्यूरेसी के लिए एक नंबर। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, तो आप इसको ज़रूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि आपकी ग्रामर मिस्टेक के लिए आपके कितने नंबर कट सकते हैं। तो आपको बिल्कुल एक्यूरेट होके जो है ये लिखना होगा। फिर है लेटर, फॉर्मेट का एक नंबर है, कंटेंट का दो, आइडियाज़ को ऑर्गेनाइज करने का एक और एक्यूरेसी का एक। अब उसमें ही बताया गया है कि दो में से आपको कितने कब मिलेंगे, ठीक है, यहाँ पे सब अच्छे से बताया गया है। वैल्यू पॉइंट्स भी यहाँ पे लिखे गए हैं। फिर फोर्थ है आर्टिकल या रिपोर्ट राइटिंग, उसके लिए भी यहाँ पे लिखा गया है। फॉर्मेट के आपका एक नंबर है, कंटेंट का दो नंबर है, आइडियाज़ को ऑर्गेनाइज करने के लिए एक नंबर है और एक्यूरेसी का एक नंबर है। तो बिल्कुल ध्यान से जो है यहाँ पे marking scheme तैयार की गई है और इसी के हिसाब से जो आपका बोर्ड एग्जाम है वो चेक होगा। तो आपको इसी के हिसाब से अच्छी तरीके से जो है प्रेपरेशन करनी है और पेपर से पहले ही अपनी गलती को सुधार लें ताकि आगे चल के आपको बोर्ड एग्जाम्स में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। फिर है सेक्शन सी लिटरेचर, इसके आपको यहाँ पे आंसर दे रखी है, वैल्यू पॉइंट्स और गाइडेंस भी दे रखी है, तो उसको भी आप ज़रूर देख लें, ठीक है। यहाँ आपको दिख रहा होगा वैल्यू पॉइंट्स दे रखी है, राइट हैंड साइड में आपको गाइडेंस भी दिख रही है। बिल्कुल आप इसको ईजी मत समझिए english को, सभी सब्जेक्ट्स को आप अगर ध्यान से करेंगे, सभी को अपना टाइम देंगे प्रॉपर, तभी जो आपके अच्छे मार्क्स आ पाएँगे, ठीक है। यहाँ आप देख लीजिए सभी के आंसर यहाँ पे दिए गए हैं।
ठीक है, यहाँ आपको वैल्यू पॉइंट्स गाइडेंस हर क्वेश्चन में दिया गया है, जिससे आपकी बोर्ड एग्जाम में जो गलतियाँ हैं वो कम हो जाएं। और आपको बुक को तो ज़रूर पढ़ना है, क्योंकि बुक से इतने सारे एक्सट्रैक्ट आ रहे हैं। चालीस नंबर का आपका बुक से ही आ रहे हैं, ठीक है। बुक के क्वेश्चन आ रहे हैं, एक्सट्रैक्ट आ रहा है, पोएम आ रही है, तो उन सभी चीज़ों का आपको ज़रूर पढ़ना है। और रियल लाइफ से रिलेटेड मतलब आपको दिमाग लगा के ही क्वेश्चन करने होंगे। ऐसा नहीं है कि आपने क्वेश्चन आंसर रट लिए और पेपर में जाके लिख दिया, वैसा नहीं है। मैंने क्वेश्चन पढ़े हैं जो लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन है, वो भी बुक से नहीं आए हैं। बुक का टॉपिक लिया गया है, फिर उससे आप क्या सीखते हैं उसी से आप उसके बारे में ही आपको यहाँ पे लिखना है। तो यानी बिल्कुल आपको अच्छी तरीके से माइंड फ्रेश करके एग्ज़ाम देना पड़ेगा और बिल्कुल दिमाग लगाना पड़ेगा क्या आप वहाँ पे कर सकते हैं। सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन भी है, ठीक है। सिचुएशन बेस्ड बहुत सारे इसमें क्वेश्चन आ रखे हैं कि आपको गिवन सिचुएशन दी होगी, उसके बेस पे आपको जो है आंसर लिखना है। तो यहाँ पे आप ज़रूर देख लीजिए कितने नंबर आपके कैसे कट सकते हैं। आपको ये पता चल जाएगा कि आपके नंबर कैसे कटेंगे, तो आप उन, उन गलतियों को नहीं करेंगे, ठीक है। वैल्यू पॉइंट्स गाइडेंस हर क्वेश्चन में दे रखा है, यहाँ आप देख लीजिए। पूरी अच्छी तरीके से cbse ने जो है एक्सप्लेन कर रखा है कि कैसे आपके नंबर आपको दिए जाएंगे, कैसे आपकी जो है मार्किंग होगी। तो यहाँ आप देख लीजिए वैल्यू पॉइंट्स, सारी चीज़ें यहाँ पे अच्छी तरीके से आपको देखने को मिल रही होंगी। तो यही था हमारा सैम्पल पेपर के आंसर की। उम्मीद करता हूँ आपने सैम्पल पेपर देख लिया और आंसर की भी देख ली, दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सैम्पल पेपर एक बार आप ज़रूर प्रैक्टिस करके जाइएगा बोर्ड एग्ज़ाम से पहले और आपका जो मिड टर्म एग्ज़ाम होने वाला है उससे पहले, ताकि आपको लिखने का जो फॉर्मेट है वो पता चल जाए और आपको ये भी पता चल जाए कि कहाँ पे आपकी गलती होगी तो आपके कितने मार्क्स कट सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो। आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट सब्जेक्ट का स्लेब सैम्पल पेपर अपलोड करूँ आपको उसी टाइम जो है नोटिफिकेशन मिल जाए। आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।